मस्कार मैं हूँ प्रकास सिंग और आप देख रहे हैं समाचार सिटी 24 सरधों पर सुरक्षा करने वाले सैनिक किस तरह से अपनी सारीर की सुरक्षा करते हैं वो किस तरह से योग दिवस पे योग के माध्यम से निरोगी होने का संकल्प ले रहे हैं योग को लगभक 500 वर्सों से भारत्य संस्कृति का अभिन अंग माना जाता है और उसी परंपरा का निर्वहन भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किये जाने के बाद पांचवां अंतर राष्टे योग दिवस देश दुनिया में बड़े ही धुमधाम से मनाया गया ऐसे मैं देश की सरहदों पर जान की बाजी लगा कर देश की रक्षा करने वाले सैनिक भला कहां पीछे रहने वाले थे अ को अ ही रहने दो यू आ न बनाओ योग को योग ही रहने दो योगा न बनाओ कभी अकबर को अकबरा माइकल को माइकला न कहां शोक को भी अशोक ही रहने दो अशोका न बनाओ मैंने बाइबल को बाइबल कुरान को पुरान ही रहने दिया तुम भी रामायन को रामायन क लोग पूरी तरह से आतूर हुए पड़े हैं अध्याद्न की प्राप्ति के लिए उनका मानना है कि इस सही समय का सद्विप्योग किया जाए और आज हम मौझूद है ग्रेटर नौइडा के डवल्यू एचो सेक्टर में जहां पर लोग योग दिवस में पूरी तरह से कैसे लीन है आए जानते हैं कि कैसे लोग यहां पर योग दिवस के रूप में अपने आप में अध्यात कि प्राप्ति के लिए एक जुठ हुए है हमारा देश और पूरा विश्व पांचमा इंटरनेशनल योग दे मना रहा है इसकी हमें बहुत खुशी है और इसकी सभी को मैं मुबारक बात देना चाहता हूं इस योग से हम अपने नकी परसनल जीवन को स्वास्त को बलके अपने साथ जोड सकते हैं बिमारियों से दूर हो सकते हैं राम साहनी मैं पिछले पंदरा सालों से योग सीखता हूं सिखाता हूं मैंने योग के अंदर पिएच डी की डॉक्टरेट की बैंगलोर यूनिवरसिटी से यह बताएं कि योग गुरू होने के नाते किस उमर के योग किसी एक उमर के लिए नहीं एक बड़ी अच्छी कहावत मैं अमेरिका गया तुम्हा मुझे सुनने को मिली कि योग इस फ्रॉम वांब टू टॉम जब से पच्चा पेट के अंदर आया तब से योग करे सीखे उसकी मां योग करे उस समय और जब तक वो बूड़ा न किया और जब हम संसार से गए तो हमने स्वास छोड़ा इसलिए योग एक उमर के लिए नहीं सभी के लिए पहले तो वेट बहुत जादा था पहले मेरा वेट 55 था और जब से मैंने योग करना शुरूर गया तब से 48 हो गया और मैं यह भी कहना जाता हूं कि सब लोगों को लोग मुझे मोटा नहीं कहते हैं और अब मुझे बहुत अच्छा लगता है योग करके मैं पांच साल से योगा कर रहा था जब से डॉक्टर राम साहनी आये हैं कुछ महिलाएं भी जुड़ी हूई है उनसे पूछना चाहेंगे कि घर में रह करके कैसे योग को प्रमोट क मुझे इस योग से बहुत फाइदा मिला है मैं तो सबसे पहले तो आपके चानल का धन्यवाद और मैं यही कहना चाहूं कि मैं यहां योग में जुड़ी तो मुझे बहुत फाइदा हुआ और सारे लोग अपने बच्चों को बड़े बुजुर्ग सब योग करें तो सब्सक्राइब मेरे सारी बहने मिलके भी अब तो भाई भी सारे मिल गए हैं हम से मिलके बहुत अच्छे से यह बढ़ रही है पहले से कहने के मैं 15 साल से योगा सिखाया है मैंने और बीच में यहां कर छोड़ा लेकि उसका मुझ को प्रणाम यह मिला कि मैं खुदी कैंसर क सब्सक्राइब करना चाहिए और आज मैं एकदम स्वस्तु और बहुत ज्यादा उससे भी ज्यादा मतलब इसलिए सब को हर रोग का एक ही इलाज योग इसलिए सब को योग से जुड़ो और अपने मन में इससे मन में शांती भी होती है और पुरे शरीर इमोशनल सब पूर भी होना बहुत जरूरी है योग करेंगे तो निरोग रहेंगे क्या क्या सब्सक्राइब मेरा नाम तो ब्रिजिडे आरपी अगरवाल मैं मेरा संशिक्ष्ट में तो यहीं क्यों और निरोग एक साथ है एक साथ मिले हुए और मैं देखता हूं जब से राम सानी जी ने और आपने चैनल का जो मौका दिया बड़ी बात यहां पर आपने देखा कि सभी बहने और भाई इनोंने कहा कि ना सिर्फ उनका हाल बलकि ठीक हो गए मोग ल्हाँ के सरहँ लोग उनका लापर inhalts नीकिन सवान को है लाप भाति डाओं बड़ी आपके पिअधिक ब्रसुक्रार D को जोडती है तो योग जोड़ने की प्रकृति है और यहां भी शाथचात आप देख रहे हैं कि फिर उसके बाद मैं यह भारती चैप्रदान मंतरी जीन करके दिखाया कि मेरा घुटने बिल्कुल बैंड मी हुपा रहे थे अभी मैं हलकी सी आलती पालती मार के बैठना शुरू हो गी हूँ एक हफता हुआ है मुझे यह जौइन करे हुए आपने इस तरह से सुना कि किस तरह से डेवल्यू एच ओ परिवार पूरी तरह से मना रहा है योगा दिवस को यहां लोगों ने साफ तौर पे कह दिया कि योगा के माद्यम से आप अपने सरीर को निरोगी बना सकते हैं और इस निरोगी काया के जरीये ही आप अपने जीवन को सार्थक सिद्ध कर सकते हैं समाचार सिट 24 की हर ताजात तरीन खबर के लिए आप हमार साथ यू ही जोड़े रही